दोस्तो 26 जुलाई 1982 को सदी के महानायक अमिताब बचन को घंबीर चोट लगे थी ये चोट लगी थी मनमोहन दिसाई की फिलम कुली की शूटिंग के दोरान कुली फिलम की शूटिंग के दोरान एक फाइट सीन में उनके पेट में घंबीर चोट लगी थी ये चोट इतनी भ्यंकर थी कि अमिताब बचन मरते मरते बचे अमिताब बचन कई दिन तक होस्पिटल में रहे सारा देश उनके लिए दुआएं कर रहा था और उनके चहने वालों की दुआएं रंग लाई वो स्वस्थ होकर वापिस लोटे कुली फिलम की शूटिंग पूरी हुई और कुली फिलम रिलीज हुई और कुली फिलम सुपर हिट हुई दोस्तों कुली फिलम के इस हादसे के बारे में तो सुभी जानते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं इस हादसे से एक दिन पहले एक बॉली वुड कलाकार ने अमिताब बच्चन को बताया था कि आपके साथ ये हादसा हो सकता था कौन था ये बोली वुड कलाकार इसके बारे में हम आपको आज बताते हैं कुली फिल्म के बारे में अमिताब बच्चन अपने बलोग पर लिखते हैं कि कुली फिल्म की शूटिंग चल रही थी और एक रात शूटिंग के समाथ होने के बाद वो अपने कमरे में सो रहे थे तब भी टेलीफोन की घंटी बजी उनकी नीन खुली और उनोंने टेलीफोन उठाया तो दूसरी तरफ समीता पाटिल थी समीता पाटिल भी अमिताब की तरह बोली वूड की जानी मानी कलाकार थी लेकिन अमिताब और समीता पाटिल के बीच में कोई खास मुलाकात नहीं हुई थी ऐसे में इतनी रात को समीता पाटिल के फोन ने अमिताब को चुंका दिया था दूसरी तरफ समीता पाटिल फोन पर काफी घबराई हुई लग रही थी समीता पाटिल ने अमिताब का खाल पुछा अमिताब ने बताया कि मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ इस से समीता पाटिल की गवरावट थोड़ी कम हुई और तब अमिताब ने पूचा कि फोन करने का क्या कारण है तब समीता पाटिल ने अमिताब को बताया कि अभी अभी उन्होंने अमिताब को लेकर एक बुरा सपना देखा जिसमें अमिताब बत्जन बुरी तरह घायल हो गए है और उन्होंने कहा कि आप अपना ख्याल लखें इस पर अमिताब बोले कि मैं ठीक ठाक हूँ आप बिल्कुल भी फिकर ना करें और अमिताब अगले दिन शूटिंग में व्यस्त हो गए अगले दिन उन्होंने बहुत से एक्शन सीन फिल्माने थे एक्शन सीन पर काम करना था दोस्तों अगले पूरे दिन अमिताब ने एक्शन सीन फिल्माए लेकिन शाम को वो हाथसा हो गया जिसके कारण अमिताब को घंबीर चोट लगी और अमिताब बच्चन को कई दिन तक होस्पिटल में रहना पड़ा लेकिन पूरे देश की दुआओं के कारण और इश्वर की किरपा के कारण अमिताब बच्चन सुष्थ हुए कुली फिल्म की शूटिंग पूरी हुई और अमिताब बच्चन आज हमारे बीच में है लेकिन इतनी कम मुलाकात के बावजुद भी ये चुकाने वाला तथ्या है कि सुमिताब पाटिल को कैसे अभास हो गया था कि अमिताब को चोट लग सकती है ये तो भगवान को ही पता है दोस्तों और एक और बाद मैं आपको बता दूँ कि इतने सालों के बाद अमिताब बच्चन को अब कुछ समय पहले ये पता लगा कि उस चोट के कारण अमिताब बच्चन का 75% लिवर काम करना बंद कर चुका है लेकिन फिर भी वो आज इतने फिट है और अपनी महनत और लगन से आज भी हमें सुपर हिट फिल्में दे रहे हैं तो दोस्तो ये थी अपडेट अमिताब और समीता के बारे में अगर आपको हमारे अपडेट अच्छे लगते हैं तो वीडियो की नीचे धियो लाल बटन को दुबाकर हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें दोस्तो 26 जुलाई 1982 को सदी के महानायक अमिताब बचन को घंबीर चोड़ लगते हैं